अच्छा बचो आजम रक्तादान के दोरान यदि सावधानी नहीं बढ़ती गई, ऐसावधानी हुई, तो उसे कौन-कौन से इनकी रोग हो सकते हैं, उसके बारे हम देखते हैं, सबसे पहला था है HIV, 1st and 2nd, ऐसे HTLV 1st and 2nd, Hepatitis B और C, और Curatis-Geltis-Jeps-Rog, यदि रक्तादान के दोरान ऐसावधानी बढ़ती थी, जो कि मैंने कल आपको बताई थी, अब आता है, रुदिरवर कानवन सिक महतव, जेनेटिक सिकनिफिकेंस ऑफ ब्लड ग्रूप, इसके अंदर देखें, इनकी कल मैंने बताया थे, जो ब्लड ग्रूप जो है, A, B, A, B और O, प्रकार का है, तो इसका जीन प्रोरूप यदि देखा जाए, तो इसके अंदर जो जीन जो है, वो इनकी, A का इनकी, I, A, I, A, B का, I, और इसका दो हो सकते हैं, I, A, I, A, I, A, और I, O, से भी दर्शा सकते हैं, ऐसे B का, I, B, I, B, I, B, I, O, ऐसे इनकी A, B का, A, B ही होता है, इसमें O वाला नहीं होता है, और O वाले के अंदर, I, O, I, O, ये इनके जीन पायाते हैं ये कोई भी इनकी पैतरक्ता समंदी विवाद हो जाता है तो उस दोरान काम में लिए जाते हैं जैसे मान लेते हैं इनी को आधार मान करके ना और अपने इनकी कुश्चन को हल करेंगे तो जैसे मान लेते हैं कि पैतरक्ता समंदी विवाद जो है उसको हल करने में कैसे काम आता है अब एक इनकी बच्चा है शिशू है जिसके उपर दो दमपत्ती दो माता पिता जो है वो अधिकार जता रहे हैं कि ये बच्चा मेरा है वो कहता है कि ये बच्चा हमारा है और दो दमपत्ती अधिकार जता रहे हैं उस बच्चे का ब्लड ग्रूप है B बच्चे का ब्लड ग्रूप B है अब एक दमपत्ती है जो अधिकार जतारी उसमें पुरुष का रुधिरवर्ग तो O है और इस तरी का रुधिरवर्ग A B है दूसरी दमपत्ती है उसमें पुरुष का रुधिरवर्ग A है और इस तरी का B है रुधिरवर्ग तो अब बताओ कि आप उस जो शिशू है वो बच्चा है उस बच्चे को कौन सी दमपत्ती को इनकी सोपेंगे किसका अधिकार उस बच्चे के उपर तो अब ऐसी स्थती के अंदर क्या हो जाता है कि कैसे निरने करें तो इसको अपन ब्लड ग्रुप को ध्यान में रखते हुए करते हैं जैसे देखते हैं ये तो आपने इनकी देख लिया क्वेशन के अंदर बच्चा जो है ब्लड ग्रुप B का है तो अब इनकी अपन क्या करते हैं कि प्रथम दमपत्ती है उसका ग्रुप का एचितरी है वह üç तो एंके जीन पर रूप अपने लिए तस्वी इसको लेते हैं और फिर इसका क्रोस्द यस्तिस ऐसे इसका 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 इसक कर लेते हैं दोनों के जीन प्रोप को अलग करने के बाद में इनका क्रोस करवाते हैं दोनों तरफ इसके दोनों तरफ से इनकी करवाते हैं तो अपने पास में जो है यह इनकी आता है एबी ब्लेड ग्रूप का बच्चा पैदा कर सकते हैं या फिर एबी ब्लेड ग्रूप का कर सकते हैं या फिर एक गुरूप का पैदा कर सकते हैं तो इससे इसपर्ष्ट हो गया है कि केवल जो प्रथम दंपत्ती है वो इनकी भी रुजिर वरक का सिशु उत्पन कर सकते हैं दूसरी दंपत्ती है वो से इनकी बच्चा पैदा भी ब्लड गुरूप का हो ही ने सकता इ इसलिए पैतरक्ता समन्दी जो विवाद आते हैं, उनको अनल करने के लिए, ये ये काम मिलि जाती है। अब आता है कि अंगदान और देधान मालो कोई भी जीवित या मृत व्यक्ति जो है वो किसी भी व्यक्ति को अपने अंगदान कर देता है तो वो अंगदान कहलाता है और देधान इनकी कई व्यक्ति ऐसे होते हैं जिनका इनकी जो दिमागी खराब होने के कारण से या ब्रेंडेड होने के कान से इनकी सारे पार्ट्स तो सही काम करते हैं लेकिन ब्रेंडेड हो जाता है तो वो इनकी धेदान कर देते हैं ताकि एक धे से लगबग पचास इनकी जरुतमंद जो लोग हैं उनको इनकी जीवनदान मिलता है तो ये कहलाता है अंगदान या देधान कहलाता है अब वैसे बच्चे से लेकर किना 90 साल तक के इनकी बुजर्ग जो है वो अंगदान और देधान कर सकते हैं इसलिए जिसे इनकी दूसरा जो व्यक्ति है जो जीवित है उसके जीवन के अंदर रोशनी मिलती है और हम भी इनकी दूसरे जीवित व्यक्ति के अंदर जो व्यक्ति इनकी मर जाता है वो व्यक्ति दूसरे जीवित व्यक्ति के अंदर जीवित इनकी विदमान रहता है अंगदान का मैतव क्या है अभी मैंने बता है कि मृत्यों के उपरांत भी हम जीवित रहें दूसरे व्यक्तियों के अंदर हैं हमारी आँख, पुर्दे, यक्रत, अगनास है, हर्दे, फेफडे, अस्ति, मज्जा, तवचा हैं यह हमारी मृत्यों के बाद में जब किसी दूस कि मदद करो जिनका जीवन किसी अंग के अभाव के कान से बड़ा कश्ट प्रद है ताकि मृत्यों के पहश्याद जो है उसका जीवन जो है वो अच्छा हो जाए, कश्टों से दूर हो जाए, मृत्यों देधान से अंग निकाल करके ना और जो जरुतमंद जो व्यक्ति है उसके अंदर प्रत्यारोपित कर दे जाते हैं, ट्रांसपर कर दे जाते हैं, देधान अभी मैंने बताया था कि जिसकी इनकी ब्रेंडेड व्यक्ति जो है वो इनकी कर सकता है, जिसकी मृत्यों किसके कान से होई, ब्रेंडेड होने के कान से होई है, और मृत्यों जो शरीर जो होता है उसे 6 गंटे से लेकर 8 गंटे के बितर नेतरदान क्या जा सकता है नेतर जो है 6-8 गंटे जब व्यक्ति की मृति हो जाती है तो 6-8 गंटे के अंदर नेतरों को निकाल कर दूसरे व्यक्ति के अंदर हम ट्रांसफर कर सकते हैं तो वो सई रूप से प्रतेरोपित हो जाते हैं सही सुचार रूप से कारिये करते हैं बार सरकार का बार सरकार जो हर वर्स 13 अगस्त के दिन को अंगदान दिवस के रूप में मनाती है जो 13 अगस्त का जो दिन है वो अंगदान दिवस के रूप में मनाय जाता है और समाज में कई व्यक्ति इस कारिये के लिए आगे भी आये हैं है ना उसमें से कुछ हैं जैसे मालो 90 वर्स की उम्बर के अंदर अपने नेत्र का कोर्णिया दान कर कौन लक्षमी कैप्टन लक्षमी शैगल ने दूसरों की जिंदगी के अंदर रोशनी प्रदान कर दी हाली के अंदर साहितेकार डाक्टर विश्नु प्रभाकर के परिजनों ने उनकी इच्छा नुसार मृत्यू के बाद में उनकी धेका दान किया ऐसे इनकी पश्चिम बंगाल के पूरु मुख्य मंतरी स्री जोती बसू प्रख्याद समासेवी स्री नाना देशमुक आदी की धे भी उनकी इच्छा के नुसार मृत्यू के बाद में देदान कर दी गई है ऐसे इनकी साधवी रितम भरा और करकेटर गोतम गंभीर ने भी मृत्यू के पहशात अपनी देदान करने की गोशना की है जिससे दूसरें के जीवन को कुछ इनकी लाप्राप्त हो सके उनके जीवन में खुसियां खुसालिया सके इसलिए मरत सरीर जो ह और अंगदान या देदान कर सकते हैं कोई भी व्यक्ति चाए वो किसी भी धर्म का हो जाती का हो या लिंक का हो वो अंगदान या देदान कर सकता है पहली बात तो यह है दूसरा है कि 18 वर से कमायू के जो व्यक्ति हैं उनके लिए माता पिता या कानूनी अभी भावक जो ह उनकी सहमती आउसक है अंग दान या देदाता जो है दान करतने वाला जो है अपने जीवन काल में दो गवाओं की उपस्तती के अंदर लिखित में सहमती प्रदान करनी चाहिए उसको तब जाकर के ना उसके उनकी शरीर में से अंगों को निकाला जाता है दो गवाओं की उपस्ति में सहमती प्रदान की जाती है और यदि मृत्यूप से पूरू ऐसा नहीं किया गया दो गवाओं की उपस्ति में इनकी सहमती नहीं दी गई तो मृत्यूप अश्यात उसका अधिकार उस व्यक्ति के पास होता है जिसके पास सवका विदिवत आधिपत्य होता है और लास्ट है भारत में अंगदान और देदान एक कानोनी रूप से मन है इसके साथ बच्चो ये जो आपका जो चैप्टर जो है चोथा ये कंप्लीट होता है नेक्स डे हम पांचवा चैप्टर जो है वो स्टार्ट करेंगे